Yeah, hello students, welcome to Dayal Academy. इस वीडियो में हम इंट्रोडक्शन टू Literary Studies के लेटेस्ट INTERNAL ASSESSMENT के क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, ये भी सेम सोनेट पर बेस्ड है ऑन हिज ब्लाइंडनेस। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे INTERNAL ASSESSMENT में, जैसे यहाँ पर इस सोनेट की बात हुई है ऑन हिज ब्लाइंडनेस। अब लगभग तीन चार लगातार क्वेश्चंस आपको इसी सोनेट पर बेस्ड मिलेंगे। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है, the speaker in the sestet part of the poem is dash. Italian या पेट्रार्कन सोनेट में पहली आठ लाइंस के स्टैंजा को ऑक्टेव बोलते हैं और सोनेट के दूसरे सेक्शन को जिसमें छह लाइंस होती हैं उसे हम सेस्टेट बोलते हैं। ये आप जान चुके हैं। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि इस पोएम में, इस सोनेट में सेस्टेट पार्ट में स्पीकर कौन है? और ऑप्शन देखिए, मिजरी, मिजरी आप जानते हैं a state of great unhappiness, या पेशेंस, ये सेकेंड ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन इज लव, या नन ऑफ द अबव। तो आपको ये बताना है कि इस सोनेट के सेस्टेट पार्ट में जो स्पीकर है वो कौन है, मिजरी, पेशेंस, लव और नन ऑफ द अबव। तो बहुत ब्रीफ में अगर इस पोएम को हम समझते हैं, इस सोनेट को समझने की कोशिश करते हैं, तो पहली आठ लाइंस में यानी कि इस सोनेट के ऑक्टेव में John Milton अपने बारे में बात करते हैं कि जब मैं कंसिडर करता हूँ how my light is spent और हाफ माय डेज, यानी उनकी उम्र इस समय इतनी है कि अभी उनकी आधी जिंदगी और बची है और बिना आई साइट के लिए जो वर्ल्ड है उनके लिए डार्क है। And that one talent which is death to hide. किस टैलेंट की बात कर रहे हैं? अगर इन डेप्थ एनालिसिस करते हैं तो ये एक्चुअली एक अल्यूजन है एक पैराबल का, जिसमें एक मास्टर अपने सर्वेंट्स को कुछ मनी देके जाते हैं और जब वे लौट के आते हैं तो अपने सर्वेंट से पूछते हैं कि भाई तुमने क्या किया उस पैसों का। तो जो पहला सर्वेंट होता है वो कहता है कि जी मैंने उस मनी से ट्रेड किया और अब मेरा पैसा दुगना हो गया है। दूसरा सर्वेंट भी कुछ ऐसा ही बोलता है, लेकिन तीसरा सर्वेंट कहता है कि मैंने अपना टैलेंट या जो आपने पैसा मुझे दिया था वो मैंने संभाल के कहीं रखा है, तो ऐसा का ऐसा ही वो पड़ा हुआ है। तो उनके मास्टर को उस थर्ड सर्वेंट पर बहुत गुस्सा आता है और वे उन्हें पनिश करते हैं, एटर्नल डार्कनेस में भेज देते हैं। लेकिन इसके मॉडर्न सेंस का मीनिंग ये हुआ कि भगवान ने आपको जो स्किल दी है, और John Milton अपनी स्किल की बात कर रहे हैं, वे एक पोएट हैं, तो John Milton का टैलेंट जो गॉड ने उन्हें बख्शा है वो क्या है? पोएम्स लिखने का। तो John Milton कहते हैं कि अब जब मेरी विजन खत्म हो गई है आधी जिंदगी मेरी पड़ी है, ये संसार मेरे लिए अंधेरे की तरह है, और ये जो टैलेंट मुझे भगवान ने दिया है, अगर इसे मैं अपने पास संभाल के रखता हूँ, लॉज्ड विद मी यूजलेस, क्योंकि बिना रोशनी के, बिना आई साइट के वो लिख तो सकते नहीं हैं। तो वो कहते हैं अगर इसे मैं यूज नहीं करूंगा, इस टैलेंट को अपने पास संभाल के ही रखूंगा, तो इससे क्या होने वाला है, which is death to hide. उन्हें ऐसा लगता है कि भगवान उनसे नाराज होंगे कि भाई तुम्हें जो टैलेंट दिया गया था तुमने उसे यूज ही नहीं किया। आगे कहते हैं though my soul more bent to serve therewith my maker and present my true account. तो अपने बारे में बताते हैं कि अब मैं करूं तो करूं क्या, क्योंकि मेरी रोशनी ही नहीं है, देखने की क्षमता ही नहीं है। तो ये जो टैलेंट भगवान ने मुझे दिया है पोएम्स लिखने का, अब ये मेरे पास ही पड़ा हुआ है यूजलेस, इसे मैं यूज नहीं कर पा रहा हूं। और मुझे करना क्या चाहिए, मुझे मेकर यानी गॉड को सर्व करना है, उनकी प्रेज में पोएम्स लिखनी है, क्योंकि इवेंचुअली जब भगवान के पास जाएंगे, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं कि लेखा जोखा होगा, कर्मों का हिसाब किताब होगा, तो ऐसा ना हो कहीं भगवान मुझे डांटें, लेस्ट ही रिटर्निंग चाइड। फिर एकदम से वो क्वेश्चन पूछते हैं, आई फॉन्डली आस्क। अब ध्यान दें, इस पोएम के अगर आप NOTES पढ़ना चाहते हैं तो इस पीडीएफ में पेज नंबर 4 ऑनवर्ड्स NOTES हैं, और पहले की तरह ये पीडीएफ आप हमारे Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं। फॉन्डली का मतलब यहाँ पे ये है फुलिशली और नेवली। तो John Milton एडमिट करते हैं कि बहुत फुलिशली मेरे मन में ये सवाल आता है कि डॉथ, अब देखें डॉथ का मीनिंग है does, does God exact day labour light denied. Exact का मीनिंग यहाँ पे ये है ऑब्टेन। वो पूछते हैं कि क्या इस अवस्था में जब मेरी देखने की क्षमता ही नहीं है, मेरी विजन ही जीरो हो गई है, क्या अब भी भगवान मुझसे ये एक्सपेक्ट करते होंगे कि मैं अपना काम करता रहूं? मतलब एक तरीके से उन्होंने भगवान पर शक किया है। तो ये है इस सोनेट की पहली 8 लाइंस जिसे हम ऑक्टेव कहते हैं। इतना आप जान गए हैं कि ऑक्टेव में कौन बोल रहा है, पोएट यानी John Milton खुद बोल रहे हैं। लेकिन क्वेश्चन में यह पूछा गया है कि इस सोनेट के सेस्टेट पार्ट में कौन बोल रहा है, स्पीकर कौन है। तो देखें जो ऑक्टेव की लास्ट लाइन है वो ऐसे शुरू होती है, but patience to prevent that murmur soon replies. इससे ये पता लगता है कि अगर आपने पोएम का इन डेप्थ एनालिसिस नहीं भी किया हुआ, अगर आप पोएम को केयरफुली पढ़ते हैं तो वहीं से आपको जवाब मिल जाएगा। ये लाइन दोबारा पढ़ें, but patience to prevent that murmur soon replies. Murmur का मीनिंग यहाँ पे ये है कि जो कंप्लेंट John Milton कर रहे हैं, ही सॉर्ट ऑफ ग्रम्बलिंग, He is complaining to God कि मेरी विजन नहीं है, देखने की क्षमता नहीं है, तो अब जो मुझे भगवान ने काम दिया है करने को मैं कैसे करूंगा? कल को कहीं ऐसा ना हो कि भगवान मुझसे नाराज हो कि भाई तुमको जो स्किल दी थी तुमने यूज ही नहीं करी। तो इसका जवाब कौन देता है? पेशेंस सून रिप्लाईज। तो यहां से हमें यह पता लगता है कि सेस्टेट पार्ट में स्पीकर कौन है, बोल कौन रहा है, पेशेंस। तो यूं समझिए कि पेशेंस का जो वर्च्यू है इसे पर्सोनिफाई किया गया है, तभी John Milton कहते हैं कि पेशेंस सून रिप्लाईज। जो भी उनकी आशंकाएं हैं, जो मन में एक भ्रम है, एक विचार है, उसका जवाब कौन देता है? पेशेंस। तो इस क्वेश्चन का आंसर हुआ the speaker in the sestet part of the poem is, options में है मिजरी, पेशेंस, लव या नन ऑफ द अबव। इसका आंसर है पेशेंस। अगर बहुत ब्रीफ में आप समझना चाहते हैं, जिन स्टूडेंट्स ने ये सोनेट पहले नहीं पढ़ा है, तो सेस्टेट में पेशेंस क्या बोलती है, जवाब में क्या बोलती है, देखें। God does not need either man's work or his own gifts. कि भगवान को ना तो हमारे किसी काम की आवश्यकता है, ना जो गिफ्ट हमें भगवान ने दिए हैं, यानी जो टैलेंट दिए हैं, भगवान को हमसे कुछ नहीं चाहिए। आगे लिखा है, Who best bear his mild yoke, they serve him best. Yoke आप जानते हैं, आपने बैलों को खेतों में हल जोतते हुए देखा होगा, तो उनकी नेक पर जो एक स्ट्रक्चर रखा जाता है जिसे हल से अटैच किया जाता है, उसे कहते हैं योक। तो यहाँ पर योक का मीनिंग ये है कि अगर भगवान ने हमारी जिंदगी में सफरिंग्स दी हैं, और यहाँ पर John Milton की लाइफ में क्या सफरिंग है कि अब उनकी विजन जीरो हो चुकी है, he is become completely blind. तो अब उन्हें समझ में आता है जब पेशेंस कहती है कि भगवान ने जिस अवस्था में हमें रखना है, अगर हमारी लाइफ में कोई दुख तकलीफ है तो उसे अगर हम खुशी-खुशी बेयर करते हैं, अगर हम ये सोचते हैं कि भगवान की मर्जी से ऐसा हुआ है, then we serve him best. उसके आगे दो तीन लाइंस और हैं, लेकिन इतना इनफ है जानने के लिए कि इस सोनेट के सेस्टेट पार्ट में स्पीकर कौन है, पेशेंस, और पेशेंस क्या जवाब देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। The speaker in the octave part of the poem is dash. तो I think हमने पूरी पोएम का एनालिसिस लगभग कर लिया है। तो आप जानते हैं कि इस सोनेट के ऑक्टेव पार्ट में कौन बोल रहा है। क्वेश्चन में जो ऑप्शंस हैं वो देखिए कि ऑक्टेव में जो स्पीकर है वो कौन है, क्या वो एक लवर है, क्या वो पोएट खुद यानी John Milton बोल रहे हैं, या गॉड हैं या एक चाइल्ड है जो बोल रहा है। तो आप जानते हैं कि ऑक्टेव में John Milton यानी पोएट खुद बोल रहे हैं। ऐसा बिल्कुल हो सकता है कि किसी और पोएम में जो स्पीकर है वो एक बच्चा भी हो सकता है, एक लवर भी हो सकता है अगर वो अपनी बिलवेड के लिए पोएम लिख रहा है, लेकिन इस सोनेट में बहुत क्लियर है कि John Milton यानी पोएट खुद बोल रहे हैं और अपनी ही बात कर रहे हैं जब वो अपनी विजन के बारे में बात करते हैं कि now that he is become completely blind, उनके मन में ये शंका पैदा होती है कि अब भगवान ने उन्हें जो काम दिया है वो कैसे उसे फुलफिल करेंगे, लेकिन वो जो शंका है वो कैसे मिट जाती है सेस्टेट पार्ट में जब पेशेंस उन क्वेश्चंस का जवाब देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, dash is personified in this poem. तो इस पोएम में किस चीज को पर्सोनिफाई किया गया है? तो पहले के जो क्वेश्चंस हैं वहीं से हमें पता लग जाता है कि second part of the sonnet जो कि सेस्टेट है उसमें जब हमने पढ़ा कि पेशेंस सून रिप्लाईज, तो पेशेंस को यहाँ पर पर्सोनिफाई ही तो किया गया है, क्योंकि पेशेंस कोई इंसान तो है नहीं, लेकिन उसको इंसानों जैसी एक क्वालिटी दी गई है, यानी कि पर्सोनिफाई किया गया है। आप जानते हैं personification is giving human qualities to inanimate objects. तो पेशेंस एक वर्च्यू है जिसे John Milton ने पर्सोनिफाई किया है, तभी सोनेट के सेकंड सेक्शन में यानी सेस्टेट में वो कहते हैं पेशेंस सून रिप्लाईज, और जो जवाब पेशेंस देती है उसके बारे में थोड़ा सा हमने पढ़ा है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में जो ऑप्शन दी गई हैं वे भी देखें, लाइट, लेबर, ओशन, पेशेंस। तो आप जानते हैं इस सोनेट में पेशेंस को पर्सोनिफाई किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, मेकर रेफर्स टू डैश। इस सोनेट में जो वर्ड यूज किया गया है मेकर, ये किसको रेफर करता है? ऑप्शंस हैं the poet, a king, God, a potter. तो आप इस सोनेट को दोबारा देखें, इसके ऑक्टेव पार्ट में आए और लाइन नंबर 5 देखें, to serve therewith my maker. उससे पहले John Milton कहते हैं the one talent which is death to hide lodged with me useless, though my soul more bent to serve therewith my maker. यानी कि John Milton कहते हैं कि भगवान ने मुझे जो कला दी है पोएम्स लिखने की, जो टैलेंट दिया है वो मेरे पास यूजलेस पड़ा हुआ है, क्योंकि अब जब मैं ब्लाइंड हो चुका हूं मैं इस टैलेंट को कैसे यूज करूं, क्योंकि मेरा काम क्या था, भगवान ने मुझे किस काम के लिए भेजा था कि मैं उन्हें सर्व करूं।
कैसे सर्व करेंगे? उनकी प्रशंसा में, भगवान की प्रेज में पोएम्स लिखेंगे। इसलिए यहाँ पर मेकर किन्हें रेफर करता है? भगवान को। तो इस क्वेश्चन का आंसर है मेकर रेफर्स टू गॉड। और लास्ट क्वेश्चन देखें, God is compared to a dash. God को किन से कंपेयर किया गया है? ऑप्शंस हैं फादर, किंग, पोएट या नन ऑफ द अबव। तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए आपको समझना है सेस्टेट पार्ट। यहाँ तक हमने कर लिया था जब पेशेंस जवाब में कहती है कि भगवान को हमसे कुछ नहीं चाहिए, और जो लोग भगवान की दी हुई सफरिंग्स को, यानी थोड़ा बहुत पेन या सफरिंग्स जब हमारी ज़िंदगी में आती हैं, अगर हम ये मानते हैं कि भगवान की मर्जी से ऐसा हुआ है, दे सर्व हिम बेस्ट। और उसके आगे जो दो तीन लाइंस और हैं वहां से आपको इस क्वेश्चन का जवाब मिलेगा। पेशेंस आगे ये कहती है कि हिज स्टेट इज किंगली। यहाँ पर गॉड के बारे में बात हो रही है, गॉड को रेफर करके बोला गया है कि गॉड की जो अवस्था है, जो स्टेट है, वो एक किंग की तरह है। Kingly means being associated with और टिपिकल ऑफ अ किंग। तो इतना पढ़ते ही इस क्वेश्चन का आंसर आ जाना चाहिए कि God is compared to dash. इसका आंसर होना चाहिए king. God is compared to a king. लेकिन लास्ट की दो लाइंस और समझते जाइए। Thousands at his bidding speed and post over land and ocean without rest. यहाँ पर एंजल्स की बात हो रही है, गॉड के मैसेंजर्स की बात हो रही है कि कैसे God who is like a king, उनके जो कमांड्स हैं, जो ऑर्डर्स हैं, उन्हें कौन फॉलो करता है? एंजल्स और मैसेंजर्स। फिर लास्ट में लिखा है they also serve who only stand and wait. यानी अगर आपको भगवान पर भरोसा है, those people who lay their eternal trust in God's will, यानी जो भगवान को मंजूर है वैसा ही होता है, अगर ये आपका मानना है, then you are also serving God in your own way. और स्टैंड एंड वेट का मतलब ये है कि पेशेंस कहती है कि जो लोग गॉड के कमांड्स को फॉलो करने के लिए वेट करते हैं, वे भी गॉड को सर्व कर ही रहे हैं, यानी उन्हें इम्पेशेंट नहीं होना चाहिए। जैसे John Milton स्टार्टिंग में सोचने लगते हैं कि अब मेरा क्या होगा, क्या मुझे भगवान डांटेंगे कि तुम्हें जो टैलेंट दिया गया था तुमने यूज नहीं किया, तो उसका जवाब इस सोनेट के सेस्टेट में पेशेंस उन्हें देती है। So this is it for this video. इसके आगे के क्वेश्चंस हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Guys, if you like the video, please share it with your friends and subscribe to our channel, and thank you for watching.